हेलो फ्रेंड्स, नमस्कार। मैं हूं आपका host Brahmadev. Friends, urban gardening में जहां जगह की कमी होती है और ज़्यादातर प्लांट्स पॉट या कंटेनर में टेरेस या बालकनी के ऊपर उगाए जाते हैं, वहां साधारण मिट्टी का उपयोग नहीं कर सकते। साधारण मिट्टी काफ़ी भारी होती है, जिसके कारण टेरेस के ऊपर लोड बढ़ जाता है और हैंडलिंग में भी परेशानी होती है। साधारण मिट्टी में क्ले की मात्रा अधिक होने के कारण वाटर ड्रेनेज काफ़ी पुअर होता है और समय के साथ इनमें कॉम्पैक्टिंग होती है, जिससे सूखने पर ये काफ़ी हार्ड हो जाते हैं। इसके अलावा साधारण मिट्टी में पहले से ही हार्मफुल पैथोजेंस, फंगस स्पोर्स, खरपतवार के बीज और अनचाही चीज़ों के समावेश होने की पूरी संभावना रहती है, जिसके कारण यह डिजीज प्रोन होता है। इसलिए container gardening में अलग-अलग तरह के soil less media का उपयोग करके प्लांट की ग्रोथ के लिए अनुकूल एक ऐसा मिश्रण तैयार किया जाता है जो काफ़ी अच्छे ड्रेनेज वाला, हल्का, हवादार, पानी को होल्ड करने की क्षमता वाला, weed-free, consistent और आसानी से हैंडल किया जा सकने वाला होता है। इसमें वास्तविक मिट्टी का कोई भी अंश नहीं होता है। तो आज के वीडियो में मैं आपका परिचय ऐसे ही कुछ पॉपुलर potting media से कराऊंगा जिनकी अपनी अपनी खासियत होती है और प्लांट की ज़रूरत के अनुसार उन्हें अलग-अलग रेशियो में मिलाकर एक अच्छे potting mix का ब्लेंड तैयार किया जाता है। फ्रेंड्स, soil less potting media के तौर पर सबसे ज़्यादा उपयोग किया जाने वाला मटेरियल है स्फैग्नम पीट मॉस या सिंपली पीट मॉस। लेकिन स्फैग्नम पीट मॉस के बारे में बताने से पहले मैं आपका परिचय इस प्योर स्फैग्नम मॉस से कराना चाहूँगा, जो ज़मीन की सतह पर उगने वाले प्लांट की ही एक प्रजाति होती है। यह काफ़ी consistent होने के साथ नमी को अच्छी मात्रा में एब्जॉर्ब कर सकता है। इसका टेक्सचर स्पॉन्जी होता है और पीएच वैल्यू न्यूट्रल के करीब होता है। इसका उपयोग सीड स्टार्टर के तौर पर एयर लेयरिंग के लिए, मॉस स्टिक तैयार करने में, हैंगिंग बास्केट में और मॉइस्ट मल्चिंग आदि के तौर पर किया जाता है। जबकि पीट मॉस या sphagnum peat moss pure sphagnum moss से अलग होता है। पीट मॉस का निर्माण स्फैग्नम मॉस से ही होता है, लेकिन इसे बनने में हजारों साल लगते हैं। स्फैग्नम मॉस और कई अन्य तरह के सड़े गले पेड़ पौधे जब एक साथ बहुत बड़ी मात्रा में सैकड़ों हजारों सालों तक जमीन के नीचे दफन रहते हैं, तब एक कॉम्पैक्टेड और कंपोस्टेड मॉस जैसी चीज़ बनती है, जिसे पीट मॉस या स्फैग्नम पीट मॉस कहते हैं। जर्मनी, कनाडा, आयरलैंड आदि देशों में यह बहुतायत में पाया जाता है, जहां इसे ज़मीन के अंदर से खोद कर निकाला जाता है। इसलिए प्योर स्फैग्नम मॉस की अपेक्षा यह सस्ता होता है। इसकी वाटर एब्जॉर्ब करने की क्षमता अपने वजन के मुकाबले 10 से 20 गुना ज़्यादा होती है।
यह काफ़ी हल्का, हवादार और अच्छे ड्रेनेज वाला मटेरियल होता है। प्योर स्फैग्नम मॉस के विपरीत यह एक एसिडिक मीडियम है, इसलिए potting mix में इसका उपयोग करने पर पीएच वैल्यू को प्लांट के हिसाब से एडजस्ट करना पड़ता है। अगर प्लांट बहुत अधिक एसिडिटी को टॉलरेट नहीं कर सकता है, तब लाइमस्टोन या वुड ऐश मिलाकर potting mix के पीएच को बढ़ाया जाता है। potting media के तौर पर कई अच्छी विशेषताओं के बावजूद इसमें न्यूट्रिएंट्स की मात्रा बहुत ही कम होती है और पूरी तरह सूख जाने पर इसे भिगाना आसान नहीं होता है। इसलिए इसके साथ कई और दूसरे तरह के growing media को मिलाकर ही एक अच्छा potting mix तैयार किया जा सकता है। सामान्य तौर पर potting mix में पीट मॉस की मात्रा ज़रूरत के अनुसार एक तिहाई से लेकर दो तिहाई तक, यानी थर्टी परसेंट से सिक्सटी परसेंट तक रखा जा सकता है। चूँकि पीट मॉस को माइंस से खोद कर निकाला जाता है और इसे बनने में हज़ारों साल लगते हैं, इसलिए यह एक नॉन रिन्यूएबल मटेरियल है। इसे निकालने की प्रक्रिया में बड़ी मात्रा में वातावरण में कार्बन का इमिशन होता है, जिससे इसका उपयोग इको फ्रेंडली नहीं कहा जा सकता। फ्रेंड्स, soilless potting media के तौर पर स्फैग्नम पीट मॉस को रिप्लेस करने वाला सबसे पॉपुलर growing media है कोकोपीट। नारियल के फलों के ऊपरी हिस्से से निकाले गए रेशों से इसे तैयार किया जाता है, इसलिए यह पूरी तरह एक ऑर्गेनिक और रीन्यूएबल मटेरियल है और इसके उपयोग से वातावरण को कोई नुकसान नहीं पहुंचता है। कोकोनट इंडस्ट्रीज़ में मशीन्स की मदद से नारियल के इन रेशों को प्रोसेस करके उससे नारियल के छोटे-छोटे फाइबर्स को अलग कर लिया जाता है। फिर उसे वॉश करने के बाद उसका हीट ट्रीटमेंट किया जाता है और अंत में उसे कंप्रेस करके रेक्टेंगुलर या सर्कुलर ब्रिक्स में कन्वर्ट कर दिया जाता है ताकि ट्रांसपोर्ट करना आसान हो जाए। कोकोपीट का यह ब्रिक अलग-अलग साइजेस में आजकल नर्सरीज, एग्रो शॉप्स या ऑनलाइन स्टोर्स पर आसानी से उपलब्ध है। इस्तेमाल करने से पहले कोकोपीट के इस ब्रिक को पानी में सोक करके एक्सपैंड करना पड़ता है। पानी में डालने पर यह अपने वजन का लगभग पाँच गुना पानी एब्जॉर्ब कर लेता है और इस वजह से इसका वॉल्यूम सात से आठ गुना तक बढ़ जाता है। यानी पाँच केजी का एक कोकोपीट ब्लॉक लगभग 25 लीटर पानी एब्जॉर्ब कर लेगा और फैलकर एक 40 लीटर की कैपेसिटी वाले पॉट को लगभग पूरी तरह से भर देगा। फ्रेंड्स, कोकोपीट के स्पॉन्जी फाइबर पानी को लंबे समय तक स्टोर करके रखते हैं, जिससे प्लांट को लंबे समय तक आवश्यकता अनुसार पानी मिलता रहता है। काफ़ी हल्का और स्पॉन्जी होने के कारण इसका एरेशन और ड्रेनेज बहुत ही अच्छा होता है। काफ़ी मात्रा में वाटर को होल्ड करने के बावजूद भी यह कभी सॉगी नहीं होता है। इसमें प्लांट्स के रूट को हवा और पानी के लिए जूझना नहीं पड़ता है, जिससे रूट्स की ग्रोथ बहुत ही ज़बरदस्त होती है। कोकोपीट का पीएच न्यूट्रल लेवल के करीब होता है, इसलिए नॉर्मली इसके पीएच को एडजस्ट करने की ज़रूरत नहीं पड़ती है।
कोकोपीट अब पूरी दुनिया में एक ऑर्गेनिक, बायोडिग्रेडेबल, इको फ्रेंडली और पीट मॉस के सब्सटीट्यूट के तौर पर इस्तेमाल होने वाला potting media बन चुका है। यह लगभग हर जगह आसानी से उपलब्ध है। हालाँकि इतनी सारी अच्छी विशेषताओं के बावजूद इसमें प्लांट्स के लिए आवश्यक पोषक तत्वों की मात्रा ऑलमोस्ट नेग्लिजिबल होती है, इसलिए potting media के तौर पर अकेले इसका व्यवहार नहीं किया जा सकता है। केवल सीड जर्मिनेशन के लिए ही इनिशियल स्टेज में इसका इस्तेमाल अकेले किया जा सकता है। एक potting media के तौर पर इस्तेमाल करने से पहले इसमें न्यूट्रिशनल एडिटिव्स भी मिलाने की ज़रूरत पड़ती है। potting mix में एक चौथाई से लेकर आधे हिस्से तक, यानी 25 परसेंट से 50 परसेंट तक की मात्रा में कोकोपीट को मिलाया जा सकता है। फ्रेंड्स, growing media के तौर पर world-wide यूज की जाने वाली अगली चीज़ है परलाइट। सफ़ेद रंग के भुरभुरे लावे की तरह दिखने वाली यह चीज़ दरअसल प्राकृतिक रूप से मिलने वाले वॉल्केनिक रॉक्स में मौजूद एक ग्लास होता है। वॉल्केनिक ग्लास को लगभग 1000 डिग्री सेल्सियस तक गर्म करने पर यह अपने आकार से 16 गुना अधिक तक फैल जाता है और काफ़ी सॉफ्ट हो जाता है। इसे ही परलाइट के नाम से जाना जाता है। यह एक नॉन रिन्यूएबल मटेरियल है जो काफ़ी हल्का होता है और हॉर्टिकल्चर में इसका उपयोग एक potting media के तौर पर हाइड्रोपोनिक्स में या दूसरी चीज़ों के साथ मिलाकर potting mix तैयार करने में होता है। अंदर से खोखला, हल्का और कोर्स मटेरियल होने के कारण यह potting mix के ड्रेनेज को इम्प्रूव करता है, एरेशन प्रोवाइड करता है और बहुत ही कम मात्रा में पानी और पोषक तत्वों को होल्ड करने में भी मदद करता है। थर्मल और मैकेनिकल स्टेबिलिटी हाई होने के कारण लंबे समय तक यह खराब नहीं होता है। हीट का बैड कंडक्टर होने के कारण यह potting mix के टेम्परेचर को रेगुलेट करने में भी मदद करता है। कॉमन potting mix में इसकी मात्रा potting mix के टोटल वॉल्यूम का 10 से 20 परसेंट तक रखा जाता है, लेकिन अगर नॉर्मल से अधिक एयरेशन और ड्रेनेज की आवश्यकता हो तो परलाइट की मात्रा बढ़ाई भी जा सकती है। फ्रेंड्स, potting media के तौर पर अगला पॉपुलर स्टफ है वर्मिक्यूलाइट। यह माइका की तरह के एक मिनरल रॉक को हाई टेम्परेचर पर गर्म करने से बनता है। गर्म करने से इसमें भरपूर एक्सपेंशन होता है, जिससे यह काफ़ी हल्का हो जाता है। परलाइट की तरह इसे भी हॉर्टिकल्चर में potting mix के एक इंग्रेडिएंट के तौर पर इस्तेमाल किया जाता है। इसकी मैकेनिकल स्टेबिलिटी परलाइट से कम होती है, जिसके कारण यह potting mix में उतना एरेशन प्रोवाइड नहीं कर पाता है जितना कि परलाइट। लेकिन पानी और पोषक तत्वों को होल्ड करने की इसकी क्षमता परलाइट से काफ़ी अधिक होती है। एक स्पॉन्ज की तरह यह पानी और मिनरल्स को एब्जॉर्ब कर लेता है तथा ज़रूरत पड़ने पर प्लांट के रूट को सप्लाई करता रहता है। इसकी मौजूदगी से potting mix जल्दी ड्राई नहीं होता, यानी जल्दी जल्दी वाटरिंग की आवश्यकता नहीं होती है।
इसमें थोड़ी मात्रा में मैग्नीशियम, पोटेशियम और ट्रेस एलिमेंट्स की मौजूदगी भी रहती है। इन वजहों से यह सीड जर्मिनेशन और रूट ग्रोथ के लिए एक बेहतरीन potting media है। potting mix में इसका उपयोग खासकर वाटर और न्यूट्रिएंट्स को होल्ड करने की क्षमता बढ़ाने के लिए किया जाता है। अक्सर वर्मिक्यूलाइट और परलाइट को पीट मॉस या कोकोपीट के साथ मिलाकर potting mix तैयार किया जाता है। नॉर्मली potting mix में 10 से 20 परसेंट हिस्से तक वर्मिक्यूलाइट को मिलाया जाता है। फ्रेंड्स, soilless growing media के तौर पर इस्तेमाल की जाने वाली अगली चीज़ है लीफ मोल्ड या लीफ कंपोस्ट, यानी पेड़ों की झड़ चुकी पत्तियों की कंपोस्ट। यह असल में पार्शियली डिकम्पोज्ड पत्तियाँ होती हैं जो कंपोस्टिंग के बाद एक भुरभुरे और ब्राउन कलर के ऐसे मटेरियल में तब्दील हो जाती है जो काफ़ी हल्का होने के बावजूद काफ़ी मात्रा में पानी को होल्ड कर सकता है। पेड़ों की पत्तियों में कार्बन टू नाइट्रोजन रेशियो काफ़ी अधिक होने के कारण इसका बैक्टीरियल डिकम्पोजिशन काफ़ी हार्ड होता है। इसी वजह से इन पत्तियों का डिकम्पोजिशन मॉइस्ट कंडीशन में फंगस के द्वारा धीरे-धीरे होता है। पत्तियों का इस तरह से कंपोस्ट तैयार होने में लगभग एक वर्ष का समय लग जाता है। हालांकि प्राकृतिक रूप से बहुतायत में उपलब्ध होने के कारण इसे बिना किसी खर्च के बनाया जा सकता है। चूँकि पत्तियों में स्वाभाविक रूप से थोड़ी मात्रा में लगभग हर तरह के पोषक तत्व पहले से मौजूद रहते हैं, इसलिए लीफ कंपोस्ट को एक लो न्यूट्रिएंट potting media के तौर पर अकेले भी इस्तेमाल किया जा सकता है। potting soil में इसका उपयोग करने पर यह सॉइल की water holding capacity को बढ़ा देता है, सॉइल के टेक्सचर को और बेहतर बना देता है, सॉइल के टेम्परेचर को रेगुलेट करने में मदद करता है और थोड़ी मात्रा में हर तरह के पोषक तत्वों को भी उपलब्ध कराता है, जिससे प्लांट की हेल्थ और प्रोडक्टिविटी बढ़ती है। potting mix में लीफ मोल्ड की मात्रा नॉर्मली टोटल वॉल्यूम के 25 या 30 परसेंट से अधिक नहीं रखी जाती है। फ्रेंड्स, soilless potting media की इस कड़ी में अगला मटेरियल है राइस हल्स, यानी धान की भूसी। यह एक बाई प्रोडक्ट है जो धान से चावल निकालने की प्रक्रिया के दौरान मिलता है। यह चावल के ऊपर का एक हार्ड प्रोटेक्टिव कवर होता है जिसका ज़्यादातर भाग सिलिका से बना होता है। प्लांट्स के लिए सिलिका ज़रूरी तो नहीं है, लेकिन प्लांट्स के ग्रोथ और डेवलपमेंट के लिए लाभदायक ज़रूर है। इससे प्लांट के सेल वॉल मजबूत बनते हैं, प्लांट्स को इन्वायरमेंटल स्ट्रेस से बचने में मदद मिलती है और फंगल डिजीज के प्रति इम्यूनिटी बढ़ती है। इसके अलावा potting mix में इसे मिलाने से परलाइट की ही तरह एरेशन और ड्रेनेज इंप्रूव होता है। राइस हल्स में भी कार्बन टू नाइट्रोजन का रेशियो काफ़ी हाई होता है, जिसके कारण इसका ब्रेकडाउन काफ़ी स्लो होता है। इससे potting mix में यह लंबे समय तक स्टेबल बना रहता है। यह काफ़ी हल्का, आसानी से उपलब्ध होने वाला, सस्ता और पूरी तरह से प्राकृतिक रिन्यूएबल मटेरियल है।
उपयोग से पहले अगर राइस हल्स को वेपराइज कर लिया जाए तो उसमें मौजूद राइस ग्रेन्स, वीड्स या अन्य हार्मफुल पैथोजेंस नष्ट हो जाएंगे और तब आवश्यकता अनुसार उस स्टेराइल राइस हल्स को 25 से 30 परसेंट तक की मात्रा में potting mix में ऐड किया जा सकता है। फ्रेंड्स, मैंने अब तक जितने भी potting media के बारे में आपको बताया उनमें से किसी में भी प्लांट्स के लिए आवश्यक पोषक तत्व तो पूरी तरह मौजूद नहीं होते। इसलिए potting mix का ब्लेंड तैयार करते समय उसमें ज़रूरी न्यूट्रिशन प्रोवाइड करने के लिए ऑर्गेनिक मैन्योर्स का प्रयोग किया जाता है, जिनमें vermi compost, neem cake powder, tea leaf manure, seaweed extract, bone meal, fish meal आदि प्रमुख हैं। तो इन सभी वस्तुओं का potting mix बनाने में किस तरह से और कितनी मात्रा में प्रयोग करते हैं, इसके बारे में मैं अगले वीडियो में आपको बताऊंगा। आशा है वीडियो आपको पसंद आया होगा। अपनी पसंदगी जाहिर करने के लिए कृपया लाइक बटन को प्रेस करें और इसी तरह के ढेरों इंटरेस्टिंग वीडियोस को देखने के लिए CITY GARDENING चैनल को सब्सक्राइब भी करें। सवाल पूछने के लिए नीचे जाकर कमेंट बॉक्स का उपयोग कर सकते हैं। Thank you for watching.